नमस्कार, मुंबई महानगर में स्वागत है आपका और मैं हूं आपके साथ दीक्षा जलोदिया। महाराष्ट्र में चाचा शरद पवार और भतीजे ajit pawar के बीच एनसीपी में वर्चस्व को लेकर जंग जारी है। अब दोनों नेताओं के बीच बगावत को लेकर बहस छिड़ गई है। दरअसल महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम ajit pawar ने बारामती में शरद पवार के 1978 में उठाए गए बागी कदम पर सवाल उठाए थे। उन्होंने कहा था, संवाद दादा एक अच्छे नेता थे, लेकिन उनके दरकिनार कर किया गया और जनता पार्टी के साथ हाथ मिला लिया गया। ऐसा नहीं है कि पहले किसी ने ऐसा कदम नहीं उठाया जैसा मैंने उठाया। मैंने तो 60 साल की उम्र पार करने के बाद ऐसा फैसला लिया, इसलिए हर किसी को मेरे इस कदम को समझने की जरूरत है। वहीं ajit pawar के बयान पर पलटवार करते हुए शरद पवार ने 1978 में संवाद दादा पाटिल की सरकार गिराकर खुद मुख्यमंत्री बनने के कदम को सही बताया है। उन्होंने कहा, मैंने जो किया था ये वह बगावत नहीं थी, आपसी सहमति से फैसला लिया था। मैंने कोई धोखा नहीं दिया था, सब लोगों ने बैठकर ये फैसला लिया था, इसलिए शिकायत करने का कोई सवाल ही खड़ा नहीं होता। आपको बता दें, साल 1977 में आपातकाल के बाद कांग्रेस दो गुटों में, इंदिरा की कांग्रेस आई और डी देवराज उर्स की कांग्रेस यू में बंट गई थी। शरद पवार कांग्रेस यू में शामिल हो गए थे। 1978 में जब महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव हुए तो दोनों कांग्रेस अलग-अलग लड़ी। जनता पार्टी कुल 288 में से 99 सीटें जीतकर सबसे बड़ी पार्टी के रूप में उभरी, लेकिन बहुमत से पीछे रह गई। कांग्रेस आई को 62 और कांग्रेस यू को 69 सीटें मिली। चुनाव के बाद दोनों कांग्रेस ने हाथ मिलाकर सरकार बनाई और संवाद दादा पाटिल मुख्यमंत्री बने। सरकार बनने हुए साढ़े चार महीने ही हुए थे कि शरद पवार ने 40 विधायकों के साथ बगावत कर दी। इससे गठबंधन सरकार गिर गई। शरद पवार ने 18 जुलाई 1978 में प्रोग्रेसिव डेमोक्रेटिक पार्टी की सरकार बनाई और महाराष्ट्र के सबसे कम उम्र के मुख्यमंत्री बने थे। आज के लिए फिलहाल इतना ही, फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक दीजिए हमें इजाजत। नमस्कार।